स्क्रीन खुलती है एक शांत चांदनी रात में एक छोटे से गाव का द्रिश्य दूर दूर तक केवल चांद की हलकी रौशनी और पेड़ों की सरसराहट सुनाई देती है नरेटर हॉले से एक शांत रात लेकिन एक छोटे से घर में अजीब आवाजें सुनाई देने लगी अर्जुन तुमने सुना ये आवाज क्या थी अर्जुन डरे हुए हाँ दीदी मुझे भी डर लग रहा है रिया स्पश्टता से हमें बाहर जाकर देखना चाहिए जैसे ही रिया पत्थर को छूती है अचानक एक गहरा सूरज मुखी फूल उगाता है फूल से एक हल्की सी चमक निकलती है अर्जुन ये फूल तो कभी भी यहां नहीं था फूल की चमक के साथ एक छोटा सा कागज गिरता है रिया कागज को खोलती है और उसमें लिखा होता है सच्चाई खोजो, रहस्य सुलजाओ तब ही गाम के बुजर्ग दादा जी आते हैं दादा जी, वह फूल जादुई है इसके माध्यम से तुम्हें एक गुमशुदा खजाना ढूनना होगा रिया, आश्चरे चकेत, खजाना, हमें कैसे पता चलेगा दादा जी, मुस्कुराते हुए फूल की चमक तुम्हें रास्ता दिखाएगी जैसे ही दादा जी की बात समाप्त होती है फूल की चमक और तेज होती है और एक रास्ता उगता है जो जंगल की ओर जाता है रिया, हमें इस रास्ते पर चलना होगा दोनों भाई बहन हाथ में हाथ डाल कर चमकदार रास्ते पर चलने लगते हैं जैसे जैसे वे आगे बढ़ते हैं उन्हें नए रहस्यों का सामना करना पड़ता है और हर मोड पर एक नया सस्पेंस खुलता है नरेटर रहस्यमय ढंक से और इस तरह रिया और अरजुन ने उस रात की रहस्यमय आवाज के पीछे छुपे गुमशुदा खजाने की खोज में अपना सफर शुरू किया जो उनके साहस और बुद्धिमत्ता का इमतहान लेने वाली थी द्रिश्य समाप्त होता है कैमरा धीरे धीरे अंधेरे में घुश जाता है